बीरबल और बेगम बीरबल की तरफ्की से सभी दर्वालियों को जलन होने लगी थी इसलिए बोन के खिलाम साजिश का किरिखते थी एक बार उन्होंने बादशाह अग्बर के साले हुसैन खान की मदद से बीरबल का पत्ता साफ करने की सोची सही का ना? बिल्कुल सही इने बताए हुसैन खान, आप एक बहुत एक खास रखती हैं लेकिन दरबार में आपको कोई भी रहन पद नहीं दिया गया है मैं खुद बड़ा पद हासिन करना चाहता हूँ ये तो बहुत ही आसान कम है बेगम साहिबा से मिलकर आप उन्हें अपनी मर्जी बताएं वो जरूर आपकी मदद करेगी आपने जो रास्ता बताया वो बिल्कुल सही रास्ता है मैं अरी तुरंत जाकर अपनी बहन से मिलता हूँ मंत्री बनने की अपनी इच्छा लेकर हुसेन खान अपनी बहन से मिलने के लिए उनके महल में पहुचा बहना तुम्हें मेरे लिए उनसे बात कर नहीं होगी भाईया तुम फिक्र मत करो मैं बाश्चा सलामत से इस बारे में जरूर बात करूगी तुम्हारा काम हो गया समझो हुसेन खान बहल से चला गया अगली सुखा बेगम साहिबा बेसब्री से बाश्चाह का इंतजार करने लगी जब बाश्चाह आए तो बेगम ने पहतरीन शर्बत पेश करके उनकी खातरदाई की लीजी हुजूर कुछ मांगने के लिए मुझे खुश कर रही है ज़़ूर कुछ पुल्टा सी जामाने ली आप मुझसे कुछ मांगना चाहती है बेगम मैं चाहती हूँ राजा बीर्बल की जगा आप मेरे भाई को अपने खास मंत्री और अपने खास सलाका के पत पर न्यूक करें आप तो जानती हैं बीर्बल बहुत ही कुशलता और होश्यारी से मेरे प्रशासन के दिकते सोचा देते अगर बीर्बल मेरे दिये काम को पुरा नहीं कर पाया तब तो आप मेरे मुराख्थूरी करेंगे न जरूर करेंगे तो फिर ये तै रहा अगर बीर्बल मेरा दिया हुआ काम पुरा नहीं कर पाये तो फिर आप उनका सरकारी पत मेरे भाई को दे देंगे ठीक है, तो आज शाम आप बेरबल से कहें कि आप से मिलने वो मुझे बागीचे तक बुला कर लाएं हर शाम की तरह अगवर और बीरबल उस शाम भी बागीचे में कहलने के लिए पहुँचे बेरबल, बेगम के महल में जाओ और उन्हें यहां बुला कर लाओ किसी वज़ा से वो मुझे नाराज हैं, वो आने से मना करेंगी तुम किसी मी तरह उन्हें यहां लेकर आओ, नहीं तो तुम्हारी मौकरी गई बीरबल समझ गए कि बाज़चाह उन्हें कुछ इशारा कर रहे हैं, वो महल की ओर चल पड़े लास्ते में उन्हों अपने एक विश्वास पातर पहिलिदार को कुछ समझाया, उसके बाद वो बेगम के सामने हाजर हुई बेगम साहिवा, बाज़चाह बालीचे में आपका इंतजार कर रहे हैं, उन्हें आपसे मिलना है बेगम मुस्कुराव नहीं, उन्हें तो पहले से ही ये बता था, वो ना कहती उससे पहले ही पहरेदार बीरबल के करीब आया और उनके कानों में फुस्फुसाने लगा बेगम ने उसकता बश्च चुनने की कोशिश की, लेकिन आखी कुछ दब जीवने सुनाई दिये वो बहुत कुफूरत है ओ, ये बार, ठीक है, अब तुम जाओ बीरबल बेगम से मुखातिप हुए बेगम साहिबा, अब चलने की जरूरत ने, अच्छा तो अब मैं चलता हूँ बेगम के दिमाग में चलन ने हल्चल पैदा कर दी थी आखी वो कौन हो सकती है, मैं पता लगाती हूँ बिना एक पल भी गवाए, बेगम साहिबा पागीची की ओर दोड़ पड़ी जहाँ बादशाह सलामत उन्हें देख कर हैरान रह गए बेगम, आपने तो कहा था आप नहीं आएंगी, लेकिन आप तो आग रही इसलिए आपने मौगा खो दिया, अब बीरबल अपने पत्पर बने रहेंगे मैं मान गए, वाकई बीरबल बहुत ही अकलमन्द है मुझसे कोई खता हो गए आपने मुझे नरास किया है बेगम, मेरा हुक्म है कि आप ये महल छोड़कर अपने अब बाहुजूर के महल में चली जाए अपने साथ आप अपनी सभी चीज़े लेती जाए बेगम ने कभी ऐसी बात की उमीद नहीं की थी, उन्हें बहुत बड़ा च्छटका लगा अब मैं क्या करूँ? मुझे किसी तरह बाश्चा सलामत को मनाना होगा येकिन कैसे? अब तो बस एक तरीका है, मुझे बीरबल की मदद लेनी होगी बेगम ने कौन बीरबल को अपने पास बुलवाया बीरबल बेगम साहिबा के सामने पेश हुए बाश्चा ने मुझे यहां से जाने का हुपन दिया है बीरबल, अब तुमी बाश्चा सलामत को मनाने में मेरी मदद कर सकते हो तुम भी बताओ, मुझे क्या करना चाहिए? बेखम साहिवा, जहां तक मुझे पता है बाच्छा ने आपको अपनी सारी चीजे ले जाने का हकुम लिया है आप किसे अपनी सबसे की इंटी चीज मानती है? अपने बाच्छा सलामत को ओ, मैं समझ गई बीबल, तुम माहान हो बेखम साहिवा को सारी उजना समझा दी और वह से चले गए बेखम ने अपनी खनीजों को बुला कर उनका सभी सामान की कठ्ठा करने को कहा उसके बाच इजाज़त लेने के लिए उन्हें बाच्छाह अकबर को बुलबाया अकबर उनके कमरे में उनसे मिलने पहुचे तो आपने अपना सारा समान बाँ लिया? जी, लेकिन जाने से पहले मैं आपको एक बार शर्वत पिलाना चाहूंगी बाच्छा सलामत बाच्छाह ने शर्वत पी लिया लेकिन वो उसी वक्त बेहोश हो गए बेगम ने तुलंद शाही पाल की मंगवाई और उसमें बैठ कर वहां से रवाना हो गई उनके पीछे एक और पाल की थी जिसमें बाच्छाह अकबर सो रहे थे बेगम अपने अप्बा की महल में पहुची जागने पर जब बाच्छाह अकबर ने खुद को बेगम के अप्बा की महल में पाया तो वे हैरान रह गए ये सब क्या है आप मुझे यहां कैसे ले आई बेगम जानती थी कि बाच्छाह ये सवाल करेंगे लेकिन आपने ही तो कहा था कि मैं अपनी सभी प्यारी चीज़े आपने साथ ले जाओ और आप मुझे सबसे प्यारे हैं आपने मुझे खुश कर दिया बेगम लेकिन आपको ये तरकीब बताई किसने बीड बल्ली मैं समझ गया था जब वे दोनों वापस अपने महल में लौट कर आए तो बीरभल को वहां बुलवाया गया तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बीरभल तुमने बाश्या का भरुसा जीतने में मेरी मदद की मुझे तुमकर नाज है वीरभल एक गाउं में मेगु नाम का गरीब आदमी रहता था वो जोट या सच किसी भी तरह से पैसा कमाना चाहता था उसने इसके लिए अनेक दाउं चले परंतु सफल नहीं हुआ अंततहल लोगों की बाते